नमस्कार विद्ध्य थिमित्राणनों आतापन ग्वेश्चिन नूम्बर 2 या ठीकने अप्रसनों ट्रिनोमेट्री मदे ग्वेश्चिन नूम्बर 2 मदे दिल्ले अप्लेला पहा टैन थीटा हीर टैन थीटा इस एक्वाल टू 3 डिवाइड़ भाई 4 हाँ टैन थीटा अप्लेला दिल्ले लाए और या टैन स सुत्र अपले अगड़ दोन टैन थीटा पारिश्चित शुत्र अपन लक्षा अठ्छिट वाइचे एक मांजे sin theta अणि identity बें sin theta अणि cos theta यांच रिलेश्चन आए नंतर identity में चेकन थीटा अणि सेक्वा स्क्वाइचे आनि त्यास पद्धिन नंतर चाहते मांजे cotθ च या ठीकानी cosec theta या पद्धिच्छ रिलिश्यन आप्टियाले त्या ठीकेन पाईच अंतर identity में लग्षा ठेवाईचे मांजे sin square plus cos square is equal to 1 1 plus tan square is equal to cosec square theta and 1 plus cos square theta is equal to cosec square theta या पद्धितिन सुत्र आप्टियाले लग्षा ठेवाईचे मांजे identity में जे sin cos tan sec आनि quad posic या पद्धिन पेर्स आप्टियाले लग्षा ठेवाईचे सुत्र लग्षा ठेवाईचे आता इथा या ठीके आपन याला सूड़िया so we have आपले अगड़ा सुत्रा है काया है थे पा 1 plus tan square theta is equal to sec square theta आता tan theta चीके मादा आपन याचे मादे ठेवाईचे therefore 1 plus 3 by 4 bracket square is equal to sec square theta and now याचा square को रहे आता आपन 1 plus 3 square is 9 4 square is 16 is equal to sec square theta आपन या ठीका निजर आपन fraction चीड़िशन के लिए 16 1 जा 16 plus 9 divided by 16 that is equal to sec square theta and therefore here it is 25 divided by 16 is equal to sec square theta आता दोनी बाजुचा आपन square root काल्ड तोर आपनला मिर्त 5 by 4 is equal to sec theta sec theta ची किमात आपनला 5 divided by 4 या पदितिन मिला लिली आता sec theta हाजवा हे this is inverse of what cos theta हाँ inverse हाहे कोना चाहे cos theta चा inverse so we can write here therefore cos theta is inverse of what sec theta sec theta so that is equal to 1 by जरा आपन याला सोडोला तर का याता पा आपनला हेचा मदे 1 divided by 1 upon 5 by 4 याता if you take it sinverse it will be 4 by 5 so cos theta is equal to 4 by 5 and sec theta is equal to 5 by 4 या पदितिन आपनला या ठीका नी sec theta नी cos theta ची किमात मिला लिली आहे so we have used trigonometric identity and त्या मदे सुत्रव आपनला है 1 plus tan square theta is equal to sec square theta आपनला याचा मदे पाला सर्त हेज गणित आपनला वेग्रा पदितिन सुत्रव शोडो शोक्तो त्यासे आहे आपन त्याच्या values trigonometric ratio च्या values आपनला पाला पाला शोक्तो याच्या साथ है आपन यह खाता right angle ठेका लेग्र के ला सपोज हाँ A, B A, B, C यह चामादी B हाँ 90 डिग्री सा है आणि आपन्जर थीटा हाँ C कुन थीटा कंसेडर केला तो यह ठीका ने tan थीटा जो अस्तो तो अस्तो अपोजिट साइड अफ अगल थीटा डिवाइड़ेड़ बाइड़ेसंट साइड कुन थीटा पोजिटा 3 यह ठीकाँ थीटा हाँ 3K आनि यह ठीकाँ मेजरमेंटा सेल 3 मज़े 4K यह पद्धितीना अप्रेकर अकड़े मेजरमेंटा सेल आनि यहांचे वाल्यूस कंसिडर करून आपन थाठीकन पासे हाईपोटेनश कर शुकतो या ठीकाने आपन थोड़ क्या सांग तो मियाला कि आच्या मारे हाइपोटनेस सब्मन कर शुकतो A C square is equal to A B square plus का येतो B C square that is equal to 3 K bracket square plus 4 K bracket square is equal to यंसा square जे किला तो 9 K square plus 16 K square येतो and that is what 25 K square and this is A C square which we have to find out which is the hypotenuse of this right angle triangle आनी दोनी बाज़तो तो अपन स्क्वेर काल रहतो A C is equal to 5 K येतो बरो बरे तरफ A C ची value 5 K मझे we obtain hypotenuse and then we can write the ratio remaining ratios तो तो तामादे सेक थीटा येतो therefore सेक of theta is equal to ये ची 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 value तो माला 5 K मिलाली तो और सेक थीटा ची value येते सेक थीटा अपना सम्तो हाइपोटिनस divided by adjacent side that is what 5 K upon 4 K so KK will be cancelled the value is 5 by 4 and second is second येते येती cos theta and cos is inverse definitely cos is inverse of सेक so that is what 1 by cos क्यों cos theta ची तुम्ही वाल्या आशे ही गयो चकता कि adjacent side upon hypotenuse ती येते 4 K upon 5 K KK will be cancelled so the value is 4 by 5 तर या पद्धती न सुध्धा आपन ही गणित सुड़ू शकतो तर generally we are using trigonometric identity to solve these kinds of problems so we will see now next problem तर या second third problem मधि आपिल दिले cot theta दिला आणि आप्याला काड़ेचा cos theta नी sin theta या दोन कीप्त आप्याला काड़ेचा तर लक्षाद ग्या या ठीका नी आप्याला cot आणि cos theta यांसो रिलेशन हाई trigonometric identity मधि ती कश्या सुरुप मधि 1 plus cot square theta is equal to cos square theta so you have to use that formula so firstly we will write the given cot theta is equal to 40 divided by 9 and we have we have formula कुंता formula है 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta so now place the value of cot theta in this formula किमठ हो या थे चाड़ीज छेद नू bracket square is equal to का ये तो cosec square theta ये तो आता ये चागर कोरे यात 1 plus 44 square 1600 this is the square of 40 40 चागर चागर ये तो divided by 81 that is what cosec square theta या ठीकने या ये ये चागर्चन चाड़ीज चाडिशन 81 into 1 81 plus 1600 divided by 81 therefore ये चाडिशन के लिए तो 1681 येत divided by 16 that is equal to cosec square theta आता यहाचे मद दुर तुम्ही पहिला सेल, तर हाँ, पहिला सेल इते 81 एते, 81 आणि याठी कानी हाँ 1681 आणि 81, 1681 हाँ पहिला सेल तर आपन स्क्वेर रूट संक्तो तो कोना साए, 41 स्क्वेर रूट आए, सो भाइओ, तर रूट स्क्वेर रूट, दिर्फोर, कोसिक थीटा इस एक्वल तो काईच वैलू, 41 दिवाइद बाइ, 9 आणि अगें स्क्वेर रूट, ON टिकिंग स्क्वेर रूट, स्क्वेरूट काल्ड आता याच स्क्वेरूट काल्ड यान अंतर आपले आला कोशिक थिटा हा कोना चा इन्वर्स है साइन थिटा चा नाउ साइन थिटा is inverse of what? कोशिक थिटा सो याची बहली अपन थिवली the 41 by 9 that is equal to 9 by 41 therefore sin theta is equal to 9 by 41 या स्वरूबवा मध्याप्याला किम्ती आठीका नी मिलग आहे तर अपन तीन ही पहिल्या प्राब्लम साथी तीन वेगवेगली ट्रिगनोमेट्रिक आइडन्टिटी यूज केली आहे याच प्रदाथीन पूलिल प्रब्लम सफिला सल्ल करेज़़ लेटिस से नेक्स्ट प्रब्लम सभषा प्राव्ब्रम्स्स या ठीक है आब वयस्वें मध्यें, five six theta minus twelve cos theta is equal to काय स्थीडलेला है, जीरो द्लेला है, तर या ठीक है अपन दिलिलो काय से प्ला हुए, काय से दिललें पहा, five six theta minus twelve cos theta is equal to zero यहाला आपन जर यहाला राइट साडले शिफ्ट कोरेयात therefore 5 सेक थीटा minus is equal to 12 को सेक थीटा आणि यहा ठीकाणि यहाला जर आपन यहांचे इनवर्स गेतले तर 5 आपन सेक थीटा चा इनवर्स हेतो कोस थीटा आणि को सेक थीटा चा इनवर्स हेतो तो साइन थीटा यहाँ पद्धतीन आपन दोगाण चे इनवर्स हेतो काई गेतले परतेक था पगा सेक थीटा चा इनवर्स हेतो कोस थीटा आणि को सेक थीटा चा इनवर्स हेतो साइन थीटा 12 by sin थीटा is equal to 5 by cos थीटा आणि आणि क्रोस मुल्टिप्लाइ करिया काई होता मा क्रोस मुल्टिप्लाइ करिया साइन थीटा अपन cos थीटा is equal to 12 थीटा की थीटा थीटा finally we obtain sin by tan sin by cos is nothing but tan थीटा 12 by 5 is what tan थीटा यहाँ ठीकान प्याला tan थीटा is equal to sin थीटा by cos थीटा यह सुत्र आहे आणि यहाँ tan थीटा ची क्यम्मत अपलिया कड़े मिलाली कि यहाँ वरन आपलियाला sec थीटा, cos थीटा नी sin थीटा सेपरेटली फाइन आपलियाला मझे आत्ता परेंचा गणिदा मधे आपलियाला tan थीटा 4 थीटा, sin थीटा n चा किम्ति दिल्या आजायचा डायरेक्ट त्या वरन आपन बाक्के चा उरलीले किम्ति काड़े शुत्तो तर आता इथा तुम्हाला वेग्रास रूपा मधे दिल्यले आणि तला पलिला याज ठीकाने आसे आता जनरली तुम्हाला मैंति का tan चा फार्मुला आणि sec चा फार्मुला तो वेव trigonometric identity 1 प्लस tan square theta is equal to sec square theta तो वे आता था तो 1 प्लस 12 बाय 5 bracket square is equal to sec square theta याप पर दिच्चिन इथा पन शोड़ोते मा का यता 1 प्लस 144 is the square of 12 and 25 is equal to sec square theta या sec square theta इता addition of fraction याज चैदिशन कुरिया 25 multiplied by 1 25 यता and therefore we can write here 25 plus 144 divided by 25 is equal to sec square theta हा sec square theta आता addition ग्रेशन कुरिया याथे हैं ची इता याला प्लस असली तेईल 25 therefore 25 plus 144 144 divided by 25 is equal to sec square theta आनि या उरन अपन या ठीकन लिएथ 169 by 25 is equal to sec square theta हाँ कोना चा square है हाँ square चा पाले से थर्टीन आनी 5 चा denominator लो 5 चा square है numerator लो 13 चा square है 13 divided by 5 is equal to sec theta इथा काई केला आपन square root काले ले therefore sec theta is equal to 13 divided by 5 on taking square root square root काले लेपन taking square root on taking square root square root मा आते याची किम्मत आपलेला sec ची मिला ले आता कोना आची किम्मत कड़ेचे आपलेला cos ची किम्मत कड़ेचे so definitely we will solve this one problem so sec theta is inverse of therefore cos theta is equal to 1 by काई तो sec theta so 1 by 13 by 5 is equal to reverse येतो 5 by 13 and therefore cos theta ची किम्मत आपलेले मिल्टे 5 by 13 ठीके ची किम्मत मिला लेन अंतर याला परत अपन या ठीकाने tan च सुत्रा है अपले अकड़ sin theta by cos theta येन ची किम्मत आपले अपन ते काड़ेच tan theta is equal to now tan theta is equal to काई तो sin theta by cos theta येतो न या पद्धती न येतो मा रेश्यो ठेवे अपन काई तो sin is equal to काड़ाईच आपलेला cos न येता दोनी आसले मोड़े हे सुत्रावा अपरते मी ठीके दोनी आसले मोड़े हे सुत्रावा अपरते so tan ची value इथा किजी मिल्टे आपलेला tan theta therefore sin theta is equal to काई तो tan theta multiplied by cos theta हे आपलेला मिल्टो मा किम माठ्य होया tan theta ची value किते हो 12 by 5 किम माठ्य होतो 12 by 5 multiplied by cos theta ची value किते है 5 by 13 5 by 5 काई होतील cancel अटले याठीकन इथो इथो वरतीली तो मी therefore sin theta is equal to tan ची value मेल्टे 12 by 5 आणी cos ची मेल्टे 5 by 13 तर हे दोनी cancel के लिए sin theta मेल्टो मेल्टो अपलेला sin theta is equal to 12 by 13 so finally we obtain three values तीन किम्त्य अपलेला मिल्टे याठीकन इथो अपलेला पहिली किम्मत मिल्टेले रहे सेक theta त्यानांतरा पन कल लिए cos theta आपन सेम प्राब्लम आए अपन ची वैल्यू आए अने टैन आणी कॉस्ट च्या वैल्यू वरना आपन साइन ची वैल्यू डेफिनेटली काडू शोकतो अनि त्या मड़ या पद्धितिना हाफ प्राब्लम आपन स्वाल केलेला आए